आज श्री कृष्ण जन्माष्टमी है और पूरे देश में इस उत्सव की धूम है। इस बीच उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने श्री कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर श्रद्धालुओं को बड़ी सौगात दे दी है। सरकार 210 मीटर लंबा रोपवे शुरू करेगी, जिसके जरिए सात मिनट में ही श्रद्धालु राधा रानी के मंदिर में पहुंच सकेंगे। अब श्रीजी के मंदिर तक जाने के लिए श्रद्धालुओं को 350 सीढ़ियां चढ़ने की जरूरत नहीं होगी। हालांकि यूपी सरकार ने एक प्रतीकात्मक वीडियो जारी करते हुए इस बात की जानकारी तो दी, लेकिन अखिलेश यादव ने इसे सपा के शासनकाल के दौरान का काम बता दिया है। क्या है पूरा मामला, चलिए आपको बताते हैं। तो यूपी सरकार ने एक प्रतीकात्मक वीडियो जारी किया है, जिसमें यह सूचना दी गई है कि श्रद्धालुओं को अब रोपवे से राधा रानी के दर्शन हो सकेंगे। ये रोपवे यूपी का तीसरा और पश्चिमी यूपी का पहला रोपवे होगा। इस रोपवे की मदद से महज सात मिनट में ब्रह्मांचल पर्वत पर विराजमान श्रीजी के मंदिर में श्रद्धालु पहुंच सकेंगे। इस रोपवे की लागत लगभग 25 करोड़ है और 210 मीटर लंबा ये रोपवे है। योगी सरकार ब्रज में लगातार पर्यटन सुविधाओं को सुधारने का काम कर रही है और इसी दिशा में सरकार ने रोपवे की सुविधा भी उपलब्ध कराने का फैसला किया है। हालांकि समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव भी इस मामले पर कहां पीछे रहने वाले थे। अखिलेश यादव ने 23 अगस्त को ही एक ट्वीट किया। इस ट्वीट में अखिलेश यादव ने रोपवे की वीडियो शेयर करते हुए लिखा, सपा के समय बनना आरंभ हुई रोपवे योजना बरसाना ब्रजवासियों और राधा कृष्ण भक्तों को एक बड़ी भेंट है। सपा का काम आस्था के नाम। अखिलेश यादव का ये ट्वीट जमकर वायरल है और लोग इस पर तरह-तरह से रिएक्ट भी कर रहे हैं। जानकारी के मुताबिक इस रोपवे के काम की तैयारी साल 2016 से चल रही है। हालांकि पहले एनओसी और फिर कोविड की वजह से इसके निर्माण कार्य में देरी हुई थी। हालांकि अब ये लगभग पूरी तरह से तैयार है। लखनऊ से कुमार अभिषेक की रिपोर्ट, UP Tak.